आज हम जानेंगे कि सर्वज्ञों को veetraag ही क्यों कहा जाता है, veetdwesh क्यों नहीं कहा जाता। तो sarvagya को veetdwesh कहने में भी कोई बाधा नहीं है, पर veetdwesh में वीतरागता सम्मिलित नहीं होती है। veetraag कहने से द्वेष का अभाव भी उसमें गर्भित हो जाता है, क्योंकि द्वेष का अभाव पहले होता है और राग का अभाव बाद में होता है। इसलिए जहाँ राग का अभाव होता होगा वहाँ द्वेष का अभाव अवश्य ही होगा, परंतु जहाँ पर veetdwesh कहेंगे तो वहाँ राग का अभाव नहीं भी हो, ये संभव है। साधारण रूप से हम देखते हैं कि कोई व्यक्ति किसी के प्रति द्वेष नहीं करता, परंतु उसका राग किसी न किसी के प्रति होता ही है। द्वेष गर्म आग है और राग ठंडी आग है। गर्म आग तो व्यक्तियों को आकुल करती ही है, परंतु ठंडी आग कितनी आकुल व्याकुल करती है इसका हमें पता नहीं लगता है। द्वेषी व्यक्ति असत्य आदि कथन करता है तो उसमें उसका द्वेष झलक जाता है, परंतु रागी व्यक्ति राग के वशीभूत होकर जब असत्य आदि का प्रयोग करता है तब न तब न तो उसका असत्य आदि और न राग आदि ही पकड़ में आते हैं। इसलिए राग को जीतना महत्वपूर्ण है। राग का विजेता सभी दोषों का विजेता है। इसलिए sarvagya को veetdwesh होते हुए भी veetraag संज्ञा से ही पुकारते हैं। तो आज का प्रश्न है कि कर्म बंध का मूल कारण क्या है, कमेंट में बताएँ। वीडियो पसंद आया तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें।